गुणा करना हमने अभी रियाद्वारा अपने पाँच दोस्तों को दी गई चौकलिट की संख्या की गणना की जो थी तीन जमा तीन जमा तीन जमा तीन जमा तीन जमा तीन बराबर पंद्रा अगर आप ध्यान दें तो पाएंगे की तीन की संख्या पाँच बार नज़र आ रही है इसलिए हम इसे पाँच गुणा तीन बराबर पंद्रा भी लिख सकते हैं आईए एक और उदारण लेते हैं छे जमा छे जमा छे बराबर अठा रह हम इसे इस तरह भी लिख सकते हैं तीन गुणा छे बराबर अठा रह क्योंकि छे तीन बार आ रहा है